हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सबका फाइनेंशियल लर्निंग विषय में। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से अगर हमारे पास हमारी अर्निंग बीस हज़ार की है, पच्चीस हज़ार की है, तो एक लोअर इनकम ग्रुप के अंदर अगर हम फॉल कर रहे हैं तो हम किस तरीके से अपने वेल्थ को मैक्सिमाइज कर सकते हैं, क्या प्लानिंग होनी चाहिए। और एक एक जो एक ना प्रूवन सिस्टम होता है कि जैसे हमें स्पेंड कितना करना चाहिए, हमें अपने डिजायर और नीड के ऊपर कितना स्पेंड करना चाहिए, उसका एक सिस्टम बना हुआ है जो कि बहुत सारे आपको किताबों के अंदर दिख जाएगा। अगर हम उसको फॉलो करें तो रियली में वो एक बहुत ही बड़ा हमारे लिए वेल्थ क्रिएटर बन सकता है। और देखिए होता क्या है ना कि अगर आपको कुछ करना है तो हर चीज़ का एक कॉस्ट होता है। तो या तो आपके अंदर कुछ ऐसी कैपेबिलिटी है कि आपकी जो सैलरी इनकम है वो all of sudden five digit से स्टार्ट हो, या fifty forty eighty seventy sixty से स्टार्ट हो। लेकिन मोस्ट ऑफ द केस में क्या होता है कि लोगों का जो इनकम है ना वो स्टार्ट ही होता है बीस हजार, पच्चीस हजार, तीस हजार, पैंतीस हजार, चालीस हजार। तो तो ये जो सिस्टम है ये इन लोगों के लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल है, लेकिन इसके लिए हमें डेडिकेटेड होना पड़ेगा। अगर हम इस क्राइटेरिया के अंदर फॉलो कर रहे हैं तो हमें डेडिकेटेड होना पड़ेगा और बिल्कुल इस सिस्टम को स्ट्रिक्टली फॉलो करना पड़ेगा। अगर हम ऐसा कर पाते हैं, जो कि मुश्किल तो है लेकिन नामुमकिन नहीं है, अगर हम ऐसा कर पाते हैं तो डेफिनेटली आपके पास एक अच्छा कॉर्पस हो सकता है। तो आइए समझते हैं इसको कुछ एक्सेल सीट के थ्रू। तो सिंपल सा अगर मैं आपको एक एक्सेल सीट दिखाऊं तो देखिए ये एक्सेल सीट है। हालांकि इस एक्सेल सीट के ऊपर हम लोग कई बार बात कर चुके हैं, लेकिन अगर सपोज कीजिए कि आपका इनकम बीस हजार रुपये का है और आपका एक ट्वेंटी फाइव ईयर के एज में आपने बीस हजार कमाना शुरू किया और आपने मंथली एस आई पी अगर पाँच हजार से करना स्टार्ट कर दिया आपने, और सिंपल सा कुछ नहीं, ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है, एक इंडेक्स फंड है म्यूचुअल फंड का जो कि निफ्टी फिफ्टी के अंदर वो इन्वेस्टेड होते हैं। अगर उसके अंदर से कोई स्क्रिप्ट, कोई कंपनी अगर बाहर आती है तो वो उस इंडेक्स फंड का पार्ट नहीं होती, और फिर जैसे ही कोई नई कंपनी अगर इसका पार्ट बनती है तो इस इंडेक्स फंड के भी अंदर ये लोग इंक्लूड कर लेते हैं। तो अगर आप केवल सिंपल इंडेक्स फंड की भी बात करें तो ये तकरीबन बारह तेरह परसेंट के आसपास का कंपाउंडिंग मिल जाता है। और अगर आप पाँच हजार रुपये का इन्वेस्टमेंट करते हैं जो कि आपका ट्वेंटी फाइव परसेंट होगा टोटल इनकम पे, और, और जैसा कि हमने अभी बात की है कि आपको या तो ज़्यादा कमाना पड़ेगा शुरू में, या तो आपने कम से स्टार्ट तो किया है लेकिन आपको कुछ ऐसा करना पड़ेगा जिससे आपकी इनकम आने वाले टाइम पे बढ़े। दूसरा, जो आपका नीड्स और जो आपका डिजायर है उसको बैलेंस बना के चलना पड़ेगा, जिसके ऊपर जो आपके खर्चे हैं वो मोस्ट ऑफ द एक्सपेंडिचर आपके नीड्स और डिजायर पे होते हैं, तो वो कंट्रोल में करना पड़ेगा। और वही कॉस्ट है जो आपको पे करना है। और ये यही जो कॉस्ट है ना, मतलब ये एक तरीके के प्राइस पे है जो आप करोगे, जिसका आपका आप जिसका बेनिफिट आपको आगे आने वाले टाइम में मिलेगा। अगर वहाँ खर्चों को कंट्रोल करोगे तो ही आप पच्चीस तीस परसेंट की सेविंग कर पाओगे, और अगर उस सेविंग को इन्वेस्ट कर देते हो तो डेफिनेटली एक अच्छा कॉर्पस बनकर तैयार हो जाता है। तो सॉरी, तो हमने यहाँ पे <clears throat> तीन केस लिया हुआ है कि अगर हमारा इनकम बीस बीस हजार पर मंथ का है, फोर्टी थाउजेंड पर मंथ का है और एटी थाउजेंड पर मंथ का है, और उसके ऊपर हम एक स्पेसिफिक रिटर्न लेके चल रहे हैं, तो हमारा क्या क्या कॉर्पस बन सकता है कि स्पेसिफिक टाइम के ऊपर। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, एक जो एक सिंपल सा फॉर्मूला है ना कि आपको जो अपनी सेविंग है ना वो मिनिमम पच्चीस परसेंट तो करनी ही चाहिए। अगर आप ऐसा कर पाते हैं और उस पच्चीस परसेंट को कुछ इन्वेस्ट करते हैं डिफरेंट डिफरेंट एसेट क्लास में, तो ही एक एक अच्छा Wealth Create कर सकते हैं। लेकिन सेविंग से पहले आपको कमाना होगा। तो कमाने के लिए क्या करना होगा कि आपने सपोज किया कि आप आप पच्चीस हजार से शुरू किया, आपने बीस हजार से शुरू किया, तो आपको अपनी स्किल के ऊपर, मतलब स्किल बिल्डिंग के ऊपर आपको ध्यान देना होगा। तो जैसे ही हम अगर स्किल बिल्डिंग के ऊपर ध्यान देते हैं, तो सपोज कीजिए कि हमने कोई ऐसा जॉब शुरू किया जो कि कंप्यूटर रिलेटेड है, जो बीस पच्चीस हजार रुपये हम जिसके बेसिस पे कमा रहे हैं, लेकिन उसी में बहुत सारी ऐसी चीजें होती है जो छोटा छोटा कोर्स अगर हम अपने अन-, आ, मतलब एक स्किल के अंदर अगर बिल्ड करते जाएं और उसके ऊपर हम अपना स्किल बढ़ाते जाएं, डेवलप करते जाएं, तो आने वाले टाइम में वो एक अच्छा कंबाइंड होकर वैल्यू ऐड क्रिएट करती है हमारे कैरियर के लिए, और उसके बाद एक अच्छा खासा ग्रोथ हमें मिल सकता है। तो ज़्यादा कमाने के लिए हमें अपने स्किल के ऊपर ध्यान देना चाहिए कि हम अपने स्किल को कैसे बढ़ाएं। हमेशा कुछ ना कुछ पढ़ते रहना चाहिए अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड, जिससे जिसका बेनिफिट आपके वर्क के अंदर हो और जो कि बाद में वो आपका आपके लिए वो मोनेटाइज हो सके। तीसरा चीज है कि अपना एक्सपीरियंस, जो जो भी आप टाइम स्पेंड करोगे जिस भी फील्ड में अगर आप जॉब कर रहे हो, तो वो एक एक्सपीरियंस आपके अंदर ऐड होता है, जो कि एक एक काफी क्रूशल और इम्पोर्टेंट वैल्यू एडिशन होता है आपके करियर के अंदर, करियर में। अब बात आती है कि आपने कमाया, अब कमाने के बाद आपको खर्चा करना है, तो खर्चा कितना करना है, तो जितना मिनिमम खर्चा हो सके आप खर्चा कीजिए, लेकिन ये खर्चा पचहत्तर परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। जो भी आप कमा रहे हैं ना उसमें आप ये कोशिश कीजिए कि लेस देन सेवेंटी फाइव परसेंट तक ही आप स्पेंड करें, और वो जो सेवेंटी फाइव परसेंट का स्पेंडिंग है वो डिजायर और नेसेसिटी के ऊपर होता है आपका। तो नेसेसिटी तो ठीक है, आपको वो करना ही है, तबीयत खराब हो गई आपको इसके ऊपर खर्चा करना है, पढ़ाई है उसके ऊपर खर्चा करना है, खाना है उसके ऊपर खर्चा करना है। लेकिन डिजायर क्या है कि आज हमें रेस्टोरेंट में खाना है, चलो आज खा लिया, फिर कल खाना है, फिर परसों खाना है, तो ये एक डिजायर है। तो डिजायर भी आप कम फुलफिल कीजिए अपनी, लेकिन वहाँ पे थोड़ा कंट्रोल करना जरूरी होता है। अगर आप यहाँ कंट्रोल कर पाते हैं तो ही आप इस सारे चीज़ों को ना आ, मतलब मैक्सिमम मैक्स टू मैक्स पचहत्तर परसेंट के ऊपर ले जाके आप क्लोज कर सकते हैं। अदरवाइज फिर पचहत्तर परसेंट से खर्चा आपका ज़्यादा बढ़ेगा और फिर सेविंग आपका कम हो जाएगा। तो मिनिमम आपको सेविंग पच्चीस परसेंट करने के लिए जो खर्चा है ना वो पचहत्तर परसेंट से ऊपर नहीं जाना चाहिए आपका। और कोशिश कीजिए कि जो आपका डिजायर है वो आप फुलफिल कीजिए, लेकिन कुछ डिजायर को आप, आप पाउज कर सकते हैं, कुछ टाइम के लिए छोड़ सकते हैं, कम कर सकते हैं। और ऐसा करने से क्या होगा कि अगर आप ऐसा कर पाते हैं, पच्चीस परसेंट की सेविंग आप कर पाते हैं हर महीने अपने इनकम के ऊपर, तो ये आने वाले टाइम में आपके लिए एक सफिशिएंट कॉर्पस क्रिएट कर सकता है। और ये जो कॉर्पस है ये आपका ओल्ड एज में काफी हेल्पफुल रहेगा। अब कुछ ना चीजें हैं जिसका हमें ध्यान रखना चाहिए कि मनी, मनी क्या है। मनी को ना हमें एक कंज्यूमरिस्टिक कमोडिटी और मीडियम के लिए केवल यूज नहीं करना चाहिए कि ठीक है आज हमें एक जीन्स की जरूरत पड़ी तो हमने जीन्स ले लिया, कल टी शर्ट की जरूरत पड़ी हमने टी शर्ट ले लिया, चलो ये टी शर्ट अच्छा नहीं लग रहा कोई दूसरा टी शर्ट ले लिया। तो हमें इसको एक कंज्यूमरिस्टिक कमोडिटी की तरह नहीं देखना चाहिए, हमें इसको एक फ्रीडम की तरह देखना चाहिए कि ये मनी, मनी अगर मनी आप एक्यूमुलेट करते हो, एक Wealth Create करते हो, तो वो आपके लिए फ्रीडम और फ्लेक्सिबिलिटी लेके आता है। और ये पॉसिबल तभी हो पाता है जब आप सेविंग करते हो और उस सेविंग को इन्वेस्ट करते हो। जो मनी है वो बहुत ही प्रीशियस रिसोर्स है। ये आपका, आपको तब मिलता है जब अपना वो चीज आप देते हो जिसके लिए आपको पैसा मिलता है, वो आपके लिए बहुत ही क्रिटिकल है, कंस्टेंट है, लिमिटेड है, और वो टाइम है। मतलब आप अपना टाइम देते हो, फिर उसके अगेंस्ट में आप कहीं से जाके पैसा कमा के लाते हो और कोई भी आपको रिवार्ड करता है। तो आप एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज का सेक्रीफाइस करते हो टाइम का, तो उसका यूटिलाइजेशन भी उतना ही इम्पोर्टेंट वे में होना चाहिए। तो इसीलिए हमें क्या करना चाहिए कि अपनी स्पेंडिंग को कम करना चाहिए और सेविंग को ऑप्टिमाइज करना चाहिए, तभी हम एक अच्छे कॉर्पस पे पहुँच सकते हैं और मनी हमारे लिए फ्रीडम और फ्लेक्सिबिलिटी लेके आ सकती है। शुरू में तो नहीं, लेकिन हाँ दस साल पंद्रह साल के बाद अगर हम ऐसा करते हैं तो ला सकते हैं। आइए चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे।
हम्म। अब सपोज कीजिए कि आपने पच्चीस परसेंट का इनकम की सेविंग आपने कर ली, तो आपको उस सेविंग का क्या करना चाहिए? उस सेविंग का वो ना इन्वेस्ट करना चाहिए। और इन्वेस्टमेंट के लिए सबसे एक जो बेसिक फंडामेंटल होता है कि आप अपने आप अपने रिस्क एपेटाइट को समझें और रिस्क एपेटाइट के बेसिस पे आपको पैसा कहाँ डालना है ये डिसाइड करें। तो तो बेसिकली दो तरीके का अप्रोच होता है इन्वेस्टमेंट का, एक डिफेंसिव होता है, एक एग्रेसिव होता है। डिफेंसिव मतलब वो जहाँ पे आपका कैपिटल प्रिजर्व होता है, वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। लेकिन अगर आपका एज ट्वेंटी फाइव ईयर है, ट्वेंटी ईयर्स है, तो उस एज में आप आने वाले दस साल तक तो रिस्क मुझे लगता है कि आसानी से ले सकते हैं। तो डिफेंसिव में जाने से बेटर है कि आप एग्रेसिव में जाएँ। फिर भी डिफेंसिव के अंदर जैसे पीपीएफ हो गया, सुकन्या योजना हो गया, आपका सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड हो गया, रियल एसेट्स हो गया, फिजिकल गोल्ड हो गया, डिजिटल गोल्ड हो गया, डेप्ट फंड हो गया, तो ये सारे डिफेंसिव एसेट्स क्लास है। तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने से क्या होता है कि आपका कैपिटल डिटोरिएट नहीं होता है, मोस्ट ऑफ द केस में आपका कैपिटल प्रिजर्व होता है। तो कैपिटल प्रिजर्वेशन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके पूरे वेल्थ क्रिएशन के जर्नी में। दूसरा आता है आपका एग्रेसिव एसेट क्लास। अब एग्रेसिव एसेट क्लास में क्या है कि या, या तो आप डायरेक्ट स्टॉक खरीद लीजिए कंपनी का, जैसे रिलायंस खरीद लिया, एच यू एल खरीद लिया, एच डी एफ सी खरीद लिया, जे एस डब्ल्यू ग्रुप का कोई कंपनी खरीद लिया, मतलब जो जो भी आपको समझ में आ रहा है अपने स्टडी के हिसाब से, तो उस हिसाब से आपने अपने आपने परचेज कर लिया। फिर होता है आप म्यूचुअल फंड के अंदर इंडेक्स फंड को ले लिया, ईटीएफ ले लिया। थोड़ा और अगर म्यूचुअल फंड के अंदर ही थोड़ा रिस्क ज़्यादा लेना है तो आप mid cap small cap fund को ऐड कर लिया। और भी ज़्यादा थोड़ा रिस्क लेना है तो क्रिप्टो के अंदर ले लिया। लेकिन क्रिप्टो एक बहुत ही ज़्यादा वोलेटाइल मार्केट है। हाँ, इसमें भी बहुत सारे अब चेंजेस आ रहे हैं, लेकिन अभी भी मतलब अ, बहुत सारी कंट्री है जो नहीं चाहती कि क्रिप्टो के अंदर ट्रेडिंग हो या क्रिप्टो को एक एसेट क्लास डिक्लेयर किया जाए। लेकिन अभी अभी अमेरिका के अंदर बहुत ब्लैक रॉक जैसे बहुत बड़े बड़े फंड हाउस हैं, इन्होंने एक क्रिप्टो के लिए एक ईटीएफ स्टार्ट किया है, लेकिन ये ईटीएफ अभी केवल बिटकॉइन में है। तो अगर कोई भी फाइनेंशियल जो एक जर्नी होती है ना, जो आर एन डी होता है, वो अमेरिका से स्टार्ट होता है तकरीबन। तो वहाँ पे शुरू हुआ है, तो मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम में हो सकता है कि और भी दूसरी कंट्रीज को फॉलो करे, हो सकता है हमारे इंडिया में भी इसका फॉलोइंग शुरू हो जाए और इसको एक एसेट क्लास डिक्लेयर कर दिया जाए। और एसेट क्लास डिक्लेयर कर दिया जाता है तो फिर ये इस पूरे क्रिप्टो स्पेस के लिए काफ़ी एक अच्छा पॉजिटिव न्यूज होगा। लेकिन अभी भी हाँ, धीरे धीरे जो चीज़ें निगेटिव वे में चल रही थी, लेकिन अब वो धीरे धीरे वो पॉजिटिव वे में होनी शुरू हो गई है क्रिप्टो मार्केट के अंदर।
तो ये हमारा कुछ एग्रेसिव एसेट्स क्लास है जहाँ पे आप इन्वेस्ट कर सकते हो। और यहाँ पे कैप, यहाँ पे आपको ग्रोथ मिलता है, लेकिन ग्रोथ यानी कि रिटर्न, रिटर्न हमेशा रिस्क एसोसिएटेड होता है उस रिटर्न के अंदर, तो वो आपको देख के समझ के करना चाहिए। अब आपका जो पोर्टफोलियो है, जो आप 25% आपने सेव किया, अब उसको जब आप इन्वेस्ट करोगे तो वो उसकी जो जर्नी है ना वो बिल्कुल अर्लीस्ट शुरू होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आज हम, आज से हमने कमाना शुरू किया फिर हम सोच रहे हैं 2 साल 4 साल 3 साल 5 साल प्लानिंग में निकाल दिए तो 25 साल से हमारा एज थर्टी, थर्टी ईयर हो गया, तो 5 साल जो 4,80,000 रुपये तकरीबन हम बना सकते थे अगर हम 5,000 रुपये जमा करेंगे तो वो हम नहीं बना पाएंगे, और उसके ऊपर आने वाले टाइम में जो कंपाउंडिंग का बेनिफिट मिलना होगा वो भी नहीं मिल पाएगा। तो जितना जल्दी स्टार्ट करें उतना बेटर है। अब, अब कुछ आइए एग्जाम्पल के साथ समझते हैं कि अगर हमने 20,000 का इनकम कमाना शुरू किया और 20,000 के ऊपर हम सिर्फ केवल 25% की सेविंग करते हैं, जो कि आसान है हर कोई कर सकता है, और इसको अगर हम इन्वेस्ट करते हैं किसी ऐसे सेफ इंडेक्स फंड में जहां पे हमें 12% का कंपाउंडिंग मिल रहा है, तो देखिए आपका एज अगर 30 इयर्स का होगा, यानी कि 25 साल में आपने शुरू किया, 5 साल आपने सेविंग किया और उस सेविंग को इन्वेस्ट किया, तो आपका 4,08,000 का कॉर्पस होगा केवल 5,000 से। अगले 10 साल में ग्यारह लाख पचास हजार होगा, मतलब आपके 35 इयर्स के एज में। फिर 40 इयर्स तक आते आते आपके पास चौबीस लाख संतानवे हजार होगा। तो ये कंपाउंडिंग का बेनिफिट है। 45 इयर्स के एज में आते आते आपके पास तकरीबन 50 लाख रुपए होंगे। तो ये एक अच्छा एक सिस्टम है जिसके, अ, जिसका आप यूज करके आप एक अच्छा कॉर्पस अपने लिए बना सकते हो। और ऐसा तो है नहीं कि आप अगले 20 साल तक काम करोगे फिर भी आपकी सैलरी केवल 20,000 होगी। अगले 20 साल तक अगर काम करते हो तो सैलरी तकरीबन आपकी मान के चलिए कि अगले नेक्स्ट 10 इयर्स के अंदर ही <clears throat> with experience, with skill development, with learning, हो सकता है कि आपकी सैलरी जो 20,000 है ना वो आगे 5 साल के अंदर ही 80,000, 50,000, 1 लाख तो डेफिनेटली हो जाएगी। तो हिसाब से अपने इन्वेस्टमेंट को भी बढ़ा सकते हो। लेकिन ठीक है, अभी अगर हमने अपना करियर शुरू किया है और स्टार्टिंग के फेज में अगर हम इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट किए तो भी हमारे पास इस तरीके का कॉर्पस बना सकते हैं। अगर हमारे पास हमारी इनकम अगर 40,000 की है तो अगर हम उसमें बीस दस हज़ार रुपये भी सेव कर पाते हैं और उसके ऊपर रिटर्न हम 13% लेते हैं, तो आपका अगर 45 इयर्स के जब भी आप होगे तो 45 इयर्स तक आते आते आपके पास 1 करोड़ 13 लाख रुपए होंगे। और अगर 80,000 का इनकम है और उसको अगर आपने अगले बीस साल तक अगर आपने इन्वेस्टमेंट जारी रखा बीस हजार रुपये और उसके ऊपर फोर्टीन परसेंट का रिटर्न अगर आप जनरेट कर पाते हो तो आपके पास दो दो करोड़ साठ लाख। तो ये एक ये एक जर्नी है जो कि आपको कंप्लीट करने के लिए गोल फिक्स करना होगा कि आखिर हमें करना क्या है, क्योंकि आपको आपको अपने पैसों की सबसे ज़्यादा ज़रूरत जब आप ओल्ड एज में जाते हो तब होती है, जब आपका मैरिज हो जाता है तब होती है, जब आप थर्टी फाइव फोर्टी को जब क्रॉस करने लगते हो तब होती है। तो मतलब अपने पैसों का कुछ ना इसी हिसाब से प्लान करना चाहिए। अब जो आपका एलोकेशन है वो कैसा होना चाहिए, तो हमेशा एलोकेशन डिफेंसिव और अग्रेसिव दोनों ही एसेट्स क्लास में होना चाहिए। ये नीचे बताया हुआ है कि किस किस इनकम क्लास के लिए क्या एलोकेशन होना चाहिए। अगर <clears throat> जैसे ही आपका इनकम हायर ग्रुप में आता है, जैसे सपोज कीजिए कि मोर देन सिक्सटी सेवेंटी एटी में अगर आप आ, आ जाते हैं, तो उसमें तकरीबन कुछ पोर्टफोलियो में जो कुछ होल्डिंग है वो इक्विटी में भी होना चाहिए। मतलब डायरेक्ट आप किसी कंपनी का स्टॉक खरीद के रखो, निफ्टी हंड्रेड निफ्टी वन फिफ्टी में एक रिसर्च करो, दस पंद्रह बीस कंपनी निकालो, उसमें से देखो कि आप किस पांच कंपनी के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हो। तो उसमें आपका मिनिमम जो सिक्स मंथ का सीटीसी है वो आप डाल के छोड़ो, ठीक है, और उसको कंपाउंडिंग होने का टाइम दो, तो एक अच्छा Wealth Create बन सक एक, एक अच्छा Wealth Create हो सकता है। अब अगर अगर हम ये देखें कि जो आपका लास्ट टेन ईयर का डाटा है किसी भी म्यूचुअल फंड का, क्या वो more than twelve twenty thirty fifteen percent का रिटर्न दे सकता है? तो अभी जो लास्ट टेन ईयर का डाटा अगर आप देखेंगे, ये एच डी एफ सी का है, तो इसमें तकरीबन तेईस परसेंट का रिटर्न मिल रहा है और मिनिमम पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिल रहा है। निपॉन का जो मिनिमम रिटर्न है वो अट्ठारह परसेंट का है लार्ज कैप में, जो कि एक तरीके का इंडेक्स फंड होता है, और जो स्मॉल कैप है वहाँ पे थर्टी परसेंट का रिटर्न है सी ए जी आर. अब क्वांट म्यूचुअल फंड में अगर आप देखें तो मिनिमम रिटर्न आपका इक्कीस परसेंट है और मैक्सिमम रिटर्न चौबीस परसेंट है टेन ईयर्स में। अगर आप एस बी आई का कॉन्ट्रा फंड, एस बी आई का स्कीम देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिनिमम रिटर्न अठारह परसेंट का है और मैक्सिमम रिटर्न इक्कीस परसेंट का है। तो अगर इन सारे फंड हाउस का भी अगर आप एवरेज रिटर्न देख लें तो तकरीबन ये बीस इक्कीस परसेंट के आसपास का बनता है। हमने तो फिर भी बारह परसेंट और तेरह चौदह परसेंट लिया हुआ है। अपनी एक्सपेक्टेशन को हमेशा कम ही रखनी चाहिए। हाँ ठीक है, ज़्यादा मिल जाए तो काफ़ी एक एक अच्छा वैल्यू एडिशन होगा, लेकिन मिनिमम आपका बारह से चौदह परसेंट तो मिल ही जाता है।
इसके अंदर एक अगर मिराई एसेट्स एक लाइव एग्जांपल हम लोग लेते हैं, मिराई एसेट का एक ये फंड है, लार्ज एंड मिड का फंड है। तो यहाँ पे देखिए ये तकरीबन 2014 से शुरू हुआ था, 2014 से शुरू हुआ था तो इसकी एनएवी बीस रुपए से कम की थी। अभी इसकी एनएवी एक सौ पैंतालीस रुपए पे हुई है। देखिए कैसे इसका कर्व चला है। लेकिन ऐसा नहीं है कि बाजार हमेशा ऊपर की तरफ ही जाता है। जब भी बाजार के अंदर करेक्शन आता है या साइडवेज आता है तो एक रिटर्न नहीं बनता, लेकिन जैसे बाजार ऊपर की तरफ होगा तो एक अच्छा खासा Wealth Create होता है। मतलब आपको टाइम देना होगा, अगर, अगर आप टाइम देंगे तो डेफिनेटली आपका पैसा यहाँ बनेगा। तो इस स्कीम के अंदर 22% का सीएजीआर मिला है। तो अगर 22% का सीएजीआर अगर मिल रहा है, ठीक है दोस्तों, अगर 22% का सीएजीआर मिल रहा है और अगर हम 5% के ऊपर अगर हम 22% का अगर रिटर्न देखते हैं तो देखिए ये आपका छह करोड़ बत्तीस लाख का कॉर्पस बनता है at the age of 50। तो ये 1 या 2% के रिटर्न से ऐसा लगता है कि बहुत कुछ चेंज नहीं होगा, लेकिन काफ़ी चेंजेस आ जाते हैं अगर आप रिटर्न को मैक्सिमाइज कर पाते हो तो। और रिटर्न आपका मैक्सिमाइज तभी होगा जब अपने पोर्टफोलियो में थोड़ा सा अल्फा बढ़ाओगे। मैं ये नहीं कहता कि आपको पोर्टफोलियो के अंदर काफ़ी ज़्यादा अल्फा रखना चाहिए, रिस्क एसेट रखना चाहिए, हाँ, लेकिन कुछ परसेंटेज जो एलोकेशन है आपका रिस्क एसेट क्लास के अंदर भी होना चाहिए। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आए। अगर, अ, वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। Thank you.